Welcome to Red Tech channel, a new way to learn.
तो आज हम SAFDARJANG में आ, कुछ recruitment है पैरामेडिकल्स की, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो जो ये पोस्ट है group B and group C की है, नॉन गजेटेड पोस्ट है और डायरेक्ट recruitment है on regular basis in VMMC AND SAFDARJANG HOSPITAL DELHI के लिए। पहली पोस्ट है इसमें रेडियो फार्मासिस्ट ग्रुप बी की पोस्ट है, लेवल सेवन का ग्रेड पे होगा और टोटल वैकेंसी इसमें एक है जो कि जनरल के लिए है। दूसरा इसमें लेबोरेटरी technician की वैकेंसी लेवल सिक्स का ग्रेड पे होगा और इसमें टोटल हमारी वैकेंसी दो है, एक एससी के लिए और एक जनरल के लिए। अब बात करें radiographer की, तो radiographer group C non gazetted level five का ग्रेड पे होगा। इसमें टोटल वैकेंसी इसमें सेवन है, जिसमें हमारी एक हमारी एससी के लिए, दो ओबीसी और एक ईडब्ल्यूएस और तीन जनरल के लिए। तो टोटल सेवन वैकेंसी हैं radiographer पोस्ट के लिए। अब बात करते हैं इनकी फ़ीस स्ट्रक्चर की। तो जो जनरल है, ओबीसी है और एक्स, एक्स सर्विसमैन है, इन सभी के लिए थ्री हंड्रेड फ़ीस है जो कि नॉन रिफंडेबल है और बाकी अदर कैंडिडेट के लिए कोई फ़ीस नहीं है। यहाँ पे जो ये डिटेल दी गई है इसके फेवर में हमें पेमेंट करना है, वो किसी भी मेथड से है, जैसे कि इसमें गिवन है N E F T, R T G S, I M P S और यू पी आई मोड से भी पेमेंट कर सकते हैं। और ये इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो इस पीडीएफ के साथ अटैच है और उसी को हमें फॉरवर्ड करना है बाय ऑफलाइन मेथड। अब रेडियो फार्मासिस्ट में बात करें तो इसकी जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है नॉट एक्सीडिंग थर्टी ईयर है और गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए फाइव ईयर रिलैक्स दिया गया है। बट इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो हमारी मास्टर डिग्री होनी चाहिए Nuclear medicine में फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, और वो यूनिवर्सिटी बेसिकली ड्यूली रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए, यानी कि एक तो हमारी जो यूनिवर्सिटी है वो रिकॉग्नाइज्ड नॉर्मल रिकॉग्निशन होती है और उसके बाद एक ए ई आर बी से भी रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए क्योंकि वो हमारी मास्टर डिग्री है Nuclear medicine की। और इससे अलग डिग्री अगर किसी के पास है साइंस विद केमिस्ट्री या बायोकेमिस्ट्री या ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, और उसके बाद भी डिप्लोमा रिक्वायरमेंट है जो हमारा medical radiation and isotope technology में होना चाहिए, वो भी हमारा डिप्लोमा भी ड्यूली रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए ए आर बी से और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। Then हमारा लेबोरेटरी technician है, उसमें भी जो एज लिमिट है वो थर्टी के अबव नहीं होनी चाहिए और गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए फाइव ईयर का रिलैक्सेशन है। अब इसमें बैचलर डिग्री जो है वो Nuclear MEDICINE में होनी चाहिए और या basically bachelor degree in science from a recognise university. और डिप्लोमा भी इसमें रिक्वायरमेंट है। अगर ओनली नॉर्मल बीएससी डिग्री है तो उसके साथ डिप्लोमा Nuclear MEDICINE में होना चाहिए, वो भी हमारा रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। अब बात करें radiographer की, तो radiographer में एज लिमिट हमें इसमें कम दी गई है, एटीन से ट्वेंटी फाइव की एज के बीच में एज होनी चाहिए। और इसमें जो डिपार्टमेंटल है उसको फोर्टी ईयर तक की रिलैक्सेशन है। अब इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास विद साइंस होनी चाहिए और डिप्लोमा सर्टिफिकेट होना चाहिए radiography का। जो डिप्लोमा है वो टू ईयर का होना चाहिए फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। और एक्सपीरियंस भी इसमें रिक्वायरमेंट है, वो भी एक साल का रिक्वायरमेंट है हॉस्पिटल और मेडिकल इंस्टीट्यूट से। बाकी जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है उसके आधार पे ये जो रिजर्वेशन है उसमें रिलैक्सेशन दिया जाएगा। डिसेबिलिटी का भी अलग-अलग रिलैक्सेशन होता है, वो रूल्स के हिसाब से है। और जैसे कि हमने देखा कोई भी एग्ज़ामिनेशन फ़ी नहीं चार्ज होगी एस सी, एस टी और अनदर जो हमारे कैंडिडेट है उनके लिए। और जो ओबीसी के कैंडिडेट है उनको बेसिकली जो क्रीमी लेयर है वो जनरल कैटेगरी के तौर पे किए जाएँगे और जो हमारे नॉन क्रीमी लेयर है उनको नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा, ये हमें ध्यान रखना है। और ईडब्ल्यूएस के केस में ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। और candidate SC, ST, OBC जो भी कैटेगरी का है वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से वो सर्टिफिकेट इशू होना चाहिए और वो सबमिट अटैच करना पड़ेगा। अब कैंडिडेट बेसिकली जो हमारी ये recruitment है वो थर्टी डेज़ के अंदर अंदर वो आ, हमें सेंड करना है अपना application form. Email ID and phone number must be filled, उसमें हमें अपना ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और बेसिकली सब अपनी डिटेल्स को फिल करना है और एक एनवलप में डालकर पोस्ट करना है। Basically superscribed in bold letter name of the post applied for, जो कि हमारा जिस पोस्ट के लिए किया है उस पर कैपिटल लेटर में और काफ़ी बोल्ड लेटर में लिखना है ताकि वो इंडिकेट हो।
और जो भी ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्विस में अप्लाई हैं, यानी कि गवर्नमेंट सर्विस में जो लोग हैं, कैंडिडेट है, अगर वो अप्लाई करते हैं तो उनको एनओसी सर्टिफिकेट भी अटैच करना होगा जो कि प्रॉपर चैनल के द्वारा आया हो, यानी कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट सर्टिफिकेट जाएगा वो। तो ये हमें ध्यान रखना है। ये हमारा एप्लीकेशन फॉर्म के साथ ये फॉर्म दिया गया है, इसको फिल करके हमें बाई पोस्ट सेंड करना है। इसकी जो पीडीएफ है मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल करा सकता हूँ, और उसके बाद या तो आप इसकी जो साइट है सफदरजंग की उस पर जाके भी देख सकते हैं रिक्रूटमेंट सेक्शन में VMMC AND SAFDARJANG recruitment.